मेरे प्यारे देश्वास्यों नमस्कार कुरुना के खिलाब देश आज फिर एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रहा है कुछ सब्ता पहले तक स्थित्या समली हुई थी और फिर एक कुरुना की दूसरी बेव तुफान बनकर आ गई जो पीड़ा आपने सही है जो पीड़ा आप सह रहे हैं उसका मुझे पूरा एसास है जिन लोगों ने बीते दिनों में अपनों को खोया है मैं सभी देश वास्चों के तरफ से उनके प्रती संबेदनाय व्यक्त करता हूँ परिवार के एक सदस्य के रूप में मैं आपके दुख में शामिल हूँ चुनावती बड़ी है लेकिन हमें मिलकर अपने संकल्प अपने होसले और तैयारी के साथ इसको पार करना है साथियों अपनी बात को विस्तार देने से पहले मैं देश के सभी डॉक्टरों मेडिकल स्टाप, पेरा मेडिकल स्टाप, हमारे सभी सभाई करुचारी भाई भेन, हमारे एंबुलेंस के ड्राइवर्स, हमारे सुरक्षाबल, पुलीस कर्मी, सभी की सराना करूंगा, आपने कोरोना की पहली वेव में भी अपना जीवन दाव पर रगा कर लोगों को बचाया था, आज आप फिर इस संकट में अपने परिवार, अपने सूख, अपनी चिंता छोड़कर दूसरों का जीवन बचाने में दिन रात जुटे हुए हैं, साथियों, हमारे सास्त्रों में कहा गया है, त्याज्यम न धैरियम, विदुरे अपिकाले, अर्थात, कठीन से कठीन समय में भी हमें धैरिय नहीं खोना चाहिए, किसी भी परिस्तिती से निपटने के लिए, हम सही नेड़े लें, सही दिशा में प्रहास करें, तभी हम विजय हासिल कर सकते हैं, इसी मंत्र को सामने रखकर, आज देश दिन रात काम कर रहा है, बीते कुछ दिनों में, जो फैसले लिए गए हैं, जो कदम उठाए गए हैं, वो स्थिती को तेजी से सुधारेंगे, इस बार कोरोना संकट में देश के अनेक हिस्से में, ऑक्सिजन की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ी है, इस विशे पर तेजी से और पूरी समवेदन सिल्टा के साथ काम किया जा रहा है, केंद्र सरकार, राज्य सरकारें, प्राइवेट सेक्टर, सभी की पूरी कोशिश है कि हर जरुरत मन को ऑक्सिजन मिले, ऑक्सिजन प्रोडक्शन और सप्लाई को बढ़ाने के लिए भी कई स्तरों पर उपाई किये जा रहे हैं, राज्यों में नए उक्सिजन प्लांट्स हो, एक लाग नए सिलिंडर पहुंचाने हो, और द्योगी इकाईयों में इस्तिमाल हो रही उक्सिजन का मेडिकल इस्तिमाल हो, उक्सिजन रेल हो, हर प्रयास किया जा रहा है, साथियों, इस बार जैसे ही कोरोना के केस बढ़े, देश के फार्मा सेक्टर ने दवाईयों का उत्पादन और बढ़ा दिया है, आज जन्वरी फर्वरी की तुलना में, देश में कई गुना ज्यादा दवाईयों का प्रोडक्शन हो रहा है, इसे अभी और तेज किया जा रहा है, कल भी मेरी देश की फार्मा इंडिस्ट्री के बड़े जो प्रमुक लोग हैं, उसके जो एक्सपर्ट लोग हैं, उनसे बहुत लंबी चर्चा हुई है, प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, हर तरीके से दवाई कम्पनियां की मदद ली जा रही हैं, हम सौगपाग्य साली हैं, कि हमारे देश के पास इतना बड़ा मजबूत फार्मा सेक्टर है, जो बहुत अच्छी और तेजी से दवाईया बनाता है, इसके साथ ही अस्पतालों में बेड की संख्या को बढ़ाने का भी काम तेजी से चल रहा है, कुछ शहरों में ज़्यादा डिमांड को देखते हुए विशेश और विशाल कोविर होस्पिटल बनाए जा रहे हैं, साथियों पिछले बर्ष जब देश ने कोरोना के कुछ ही मरीज सामने आये थे, उसी समय भारत में कोरोना वाइरस के खिलाब प्रभावी वैक्सिन्स के लिए काम शुरू कर दिया था, हमारे वैज्यानिकों ने दीन रात एक करके बहुत कम समय में देश वाच्चों के लिए वैक्सिन्स विक्सित किये हैं, आज दुनिया की सबसे सस्थी वैक्सिन भारत में हैं, भारत की कोल्ड चेन विवस्ता के अनुकुल वैक्सिन्स हमारे पास हैं, इस प्रयास में हमारे प्रावेट सेक्टर ने इनोवेशन और एंटरप्राइज की भावना का बहतरीन प्रदर्शन किया है, वैक्सिन्स की एप्रूबल्स और रेगुलेटरी प्रोसेस को फास्ट ट्रेक पर रखने के साथ ही, सभी साइन्टिफिक और रेगुलेटरी मदद को बढ़ाया गया है, यह एक टीम एफट है जिसके कारण हमारा भारत दो मेड इन इंडिया वैक्शिन के साथ दुनिया का सबसे बड़ा टीका करण अभ्यान शुरू कर पाया, टीका करण के पहले चरण से ही गती के साथ ही इस बात पर जोर दिया गया कि ज़्यादा से ज़्यादा छेत्रों तक जरूरत मन लोगों तक वैक्शिन पहुँचे, दुनिया में सबसे तेजी से भारत में पहले दस करोड, फिर ग्यारा करोड और बारा करोड वैक्शिन डोस दिये गए हैं। आज करोड़ा से इस लड़ाई में हमें होसला मिलता है कि हमारे हेल्थ केर वर्कर्स, फ्रंट लाइन करोड़ा वारियर्स और सीनियर सिटिजन्स के एक बड़े हिस्से को वैक्शिन का लाब मिल चुका है। साथियों, कल ही वैक्शिन को लेकर हुए एक और अहम फैसला भी हमने किया है। एक मई के बाद से अठारा वर्स की उपर के किसी भी व्यक्ति को वैक्शिनेट किया जा सकेगा। अब भारत में जो वैक्शिन बनेगी उसका आधा हिस्सा सीदे राज्यों और अस्पतालों को भी मिलेगा। इस बीच गरीबों, बुजरगों, नीबले मद्यमबर के लोग, मद्यमबर के लोग, पैतालिस वर्स की आयू के उपर के व्यक्तियों के लिए केंद्र सरकार का जो वैक्शिन कारेकम चल रहा है वो भी उतनी ही तेजी से जारी रहेगा। पहले की तरह ही सरकारी अस्पतालों में मुक्त वैक्शिन मिलती रहेगी जिसका फायदा जैसा मैंने कहा हमारे गरीब परिवार हो, हमारे मद्यमबर, निम्मद्यमबर के परिवार हो, वो उनका लाब उठा सकेंगे। साथियों, हम सभी का प्रयास जीवन बचाने के लिए हैं और जीवन बचाने के लिए तो है ही, प्रयासे भी यह है कि आर्थिक गतिविधियां और आजिविकां कम से कम प्रभावितों प्रयास का तरीका यही रखा जाए। वैक्सिनेशन को अठारा वर्ष की आयू के उपर के लोगों के लिए ओपन करने से शहरों में जो हमारे वर्कफोर्स है, उसे तेजी से वैक्सिन उपलब्द होगी। राज्यों और केंद्र सरकारे के प्रयासों से स्रमीकों को भी तेजी से वैक्सिन मिले लगेगी। मेरा राज्य प्रशासन से आग्र है कि वो स्रमीकों का भरोसा जगाए रखे। उनसे आग्र करें कि वो जहां है वही रहे, राज्यों द्वारा दिया गया ये भरोसा, उनकी बहुत मदद करेगा कि वो जीश शहर में है, वही पर अगले कुछ दिनों में वैक्सिन भी लगेगी और उनका काम भी बंद नहीं होगा। साथियों, पिछली बार जो परिस्थितियां थी, वो अभी से काफी विर्ण थी, तब हमारे पास इस वैस्विक महामारी से लड़ने के लिए, कोरोना स्पेसिफिक मेडिकल इंफा सक्टर नहीं था। आप याद करिये, देश की क्या स्थिति थी, कोरोना टेस्टिंग के लिए परियाप्त लैब नहीं, पी-पी-ई का कोई प्रोड़क्शन नहीं, हमारे पास इस बिमारी के ट्रिट्मेंट के लिए कोई खात जानकारी भी नहीं, लेकिन बहुती कम समय में, हमने इन चीजों में सुधार किया, आज हमारे डॉक्टरों ने कोरोना के इलाज की बहुती अच्छी एक्सपर्टीज हासिल कर ली हैं, वो जादा से जादा जीवन बचा रहे हैं, आज हमारे पास बड़ी मात्रा में PPE कीट्स हैं, लैप्स का बड़ा नेटवर्ग हैं, और हम लोग टेस्टिंग की सुविदा को निरंतर बढ़ा रहे हैं, साथियों, देश ने करोना के खिलाब अब तक बहुत मजबूती से और बहुत धैर्य से लड़ाई लड़ी हैं, इसका स्रे आप सभी को, सभी देशवास्यों को ही जाता है, अनुशासन और धैर्य के साथ करोना से लड़ते हुए आप देश को यहां तक लाए हैं, मुझे विश्वास हैं, जन भागिदारी की ताकत से हम करोना के इस तुफान को भी परास्त कर पाएंगे, आज हम अपने चारों और देख रहे हैं कि कैसे कई लोग, कई सामाजिक संस्ताएं जरूरत मंदों तक मदद पहुँचाने में दिन राद जुटे हैं, दवाई पहुँचाना हो, खाने या रहने की व्यवस्ता करनी हो, लोग पूरे मनोयोग के साथ काम कर रहे हैं, मैं इन सभी के सेवा भाव को आदर पुर्वक नमन करता हूँ, और देशवासियों से अपील करता हूँ, कि अधिक से अधिक मात्रा में इस संकट की घड़ी में देशवासी आगे आएं, और जरूरत मंदों तक मदद पहुँचाएं, समाज के पुर्शार्थ और सेवा के संकल्प से ही हम ये लड़ाई जीत पाएंगे, मेरा युवास साथियों से अनुरोध है, कि वो अपनी सोसाइटी में, मौले में, एपार्टमेंट्स में, छोटी-छोटी कमीटियां बना कर, कोवीड अनुसासन पालन करवाने में मदद करें, हम ऐसा करेंगे, तो सरकारों को, न कभी कंट्रेंट्मेंट जोन लगाने की जरूरोट पड़ेगी, न करव्यू लगाने की जरूर पड़ेगी, और लोगडाउन का तो सवाल ही नहीं उड़ता है, आवसकता ही नहीं पड़ेगी, सवच्छता अभियान के समय, देश में जागरुक का फैलाने के लिए, मेरे बाल मित्रों ने बहुत मदद की दी, छोटे-छोटे बालक, पाचवी, साथवी, आचवी, दसवी पर पड़ने वाले, उन्होंने घर के लोगों को समझाया था, मनाया था, उन्होंने बड़ों को भी सवच्छता का संदेश दिया था, आज मैं फिर अपने बाल मित्रों से एक बात विशेश तोर पर कहना चाहता हूँ, मेरे बाल मित्रों, गर में ऐसा माहुर बनाईए, कि बीना काम, बीना काराण, घर के लोग गर से बाहर न निकले, आपकी जीत, बहुत बड़ा प्रणा मिला सकती है, प्रचार माध्यमों से भी मेरी प्रार्थना है, कि ऐसे संकट की घरी में, वो लोगों को सतर्क और जागरुक करने के लिए, जो प्रयास कर रहे हैं, उसे और बढ़ाएं, इसके साथ ही, इसके लिए भी काम करें, कि डर का माहोल कम हो सके, लोग अफ़ा और ब्रह्म में ना आए, साथियों, आज की स्थिती में, हमें देश को लोगडाउन से बचाना है, मैं राज्जों से भी अनुरोद करूँगा, कि वो लोगडाउन को अंतिन विकल्प के रुप में ही इस्तिमाल करें, मैं लोगडाउन से बचने की भरपुर कोशिश करनी है, और माइक्रो कंटेंडमेंट जोन पर ही ध्यान के इंद्रित करना है, हम अपनी अर्थववस्ता की सहथ भी सुधारेंगे, और देश्वासियों की सहथ का भी ध्यान रखेंगे, साथियों, आज नवरात्री का आखरी दीन है, कल राम नवमी हैं, और मर्यादा पुरसोतम स्री राम का हम सभी को यही संदेश है, कि हम मर्यादाओं का पालन करें, कोरोना के इस संकटकाल में, कोरोना के बचने के जो भी उपाए है, कुरुपिया करके उनका पालन शत प्रतिशत करिए, दवाई भी, कड़ाई भी, इस मंत्र को कभी भी भूलना नहीं है, यह मंत्र जरूरी है, वेक्षिन के बाद भी जरूरी है, रमजान के पवित्र महने का भी अग सात्मा दीन है, रमजान हमें धैरिय, आत्मसयम और अनुर्शासन की सीख देता है, कोरोना के खिलाप जंग जीतने के लिए, अनुशासन भी, उसकी भी उतनी ही जरूरत है, जब जरूरी हो, तभी बाहर निकले, कोविड अनुशासन का पूरा पालन करे, मेरा आप सभी से यही आग रहें, मैं आपको फिर यह भरोसा देता हूँ, आपके इस साहस, धैरिय और अनुशासन के साथ जुड़कर, आज जो परिसित्या हैं, उन्हें बदलने में देश, कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा, आप सभी स्वस्त रहें, आपका परिवार सा स्वस्त रहें, इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समात करता हूँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद,